तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही Creamy और बहुत ही tasty white sauce pasta, जो कि सबको बहुत पसंद आता है।
हेलो माय लवली फ्रेंड्स, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं आज की इस मज़ेदार recipe को।
Creamy pasta बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे दो cup पास्ता ले लेंगे। आप कोई भी पास्ता ले सकते हैं। हमने यहाँ पे penne pasta लिया है। अब इस पास्ता को अच्छे से एक से दो पानी वॉश कर लीजिए और तब इसे हम बॉईल करने के लिए चढ़ाएंगे। तो यहाँ मैंने दो पानी इसको वॉश कर लिया है। और हमें चाहिए कॉर्न, तो आधा कटोरी हमने यहाँ पे कॉर्न ले लिया है। अब हम इन दोनों को साथ में ही बॉईल करेंगे। तो अब हम गैस पे चढ़ाएंगे एक पतीला और उसमें हम ऐड करेंगे पानी। तो पानी आप अपने पास्ता के अनुसार यहाँ पे ऐड कीजिएगा कि आप कितना पास्ता ले रहे हैं। यहाँ पे हमने दो cup पास्ता के लिए चार cup पानी का यूज़ किया है। और यहाँ पे हम अब ऐड कर देंगे अपनी जो हमारी कॉर्न है उसको भी साथ में ही ऐड कर देंगे। अगर आपके पास कॉर्न ना हो तो आप स्किप कर सकते हैं। कॉर्न से बहुत अच्छा टेस्ट आता है पास्ता में, तो हमने यहाँ पे कॉर्न ऐड कर दी है। अब हम इन दोनों को साथ में ही बॉईल करेंगे। तो यहाँ पे हमने ऐड कर दिए इसमें ए वन फोर्थ स्पून नमक और एक चम्मच हमने ऐड कर दिया है ऑयल और इसको अच्छे से हम मिला देंगे। तो जब तक पास्ता बॉईल हो रहा है तो आगे का प्रोसेस देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमने ली है कैप्सिकम, जिसको हमें छोटे-छोटे टुकड़े में काटना है। प्याज ली है, छोटे-छोटे टुकड़े में काटना है। और यहाँ पे गाजर ली है, उसको भी हमने बारीक बारीक छोटे-छोटे टुकड़ों में काट रखा है। और लहसुन लिए हैं नौ से दस, जिसको हमने अच्छे से कूट लिया है। और यहाँ पे अब हमारा जो पास्ता है वो हो चुका है। यहाँ देख सकते हैं कि मैंने आपको काट के दिखाया, तो हमारा जो पास्ता है वो भी अच्छे से पक चुका है। पूरा एटी परसेंट हमने इसको पका लिया है। और यहाँ पे हमारी जो कॉर्न है वो भी अच्छे से सीज चुकी है। तो अब हम पास्ता और कॉर्न को इस तरीके से स्टेन कर लेंगे किसी भी छन्नी में। और जो इसका पानी है वो पानी हम नहीं फेंकेंगे, पानी को हम रखेंगे क्योंकि ये बहुत स्टार्ची होता है। तो जो हम सॉस बनाएंगे तो सॉस में ये पानी यूज़ हो सकता है। और यहाँ पे अब हमने इस पानी को दूसरे बर्तन में रख लिया है। और पास्ता पे एक बारी इस तरीके से ठंडा ठंडा पानी डाल दीजिएगा ताकि इससे जो हमारी पास्ता है वो खिली खिली बनी रहे। अब गैस पे चढ़ाएंगे हम एक पैन और पैन में हम चढ़ाएंगे दो चम्मच के बराबर ऑयल और एक चम्मच के बराबर हमने यहाँ पे डाल दी है मक्खन। तो अब जब ये मेल्ट हो जाए अच्छे से तब हम इसमें डालेंगे Garlic. तो Garlic को अच्छे से हमें थोड़ा सा दो मिनट तक पकाना है। जब इसका कच्चापन निकल जाए, पूरा सुनहरा नहीं होने देना है, कच्चापन निकल जाए बस उतना ही पकाना है। और इसमें ऐड कर देनी है हम हमें अपनी प्याज।
ये छोटे छोटे स्लाइसेस में हमने कट करके रखी थी। इसको भी हमें एक मिनट तक सौटे करना है। ज़्यादा हमें इसे गलाना नहीं है। तब हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमारी कैप्सिकम थी। और कैप्सिकम के साथ ही हम यहाँ ऐड कर देंगे हमारी गाजर और इसको हम सौटे कर लेंगे एक मिनट तक और ऐड करेंगे अब यहाँ पे वन पिंच हम थोड़ा सा हमने नमक ऐड किया है, यहाँ पे ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिला देंगे और इसमें ऐड करेंगे अब हम काली मिर्च का पाउडर, ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स। इन सबको अच्छे से मिला के गैस फ्लेम बंद कर देंगे और अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये हमारी हो चुकी है सौटे और हमने इस तरीके से प्लेट में निकाल लिया है। गैस पे हम चढ़ाएँगे एक दूसरा पैन। तो अब हम हमें यहाँ पे अपनी सॉस तैयार करनी है, Creamy Creamy सॉस। तो हम इसके लिए दो टेबल स्पून यहाँ पे मक्खन ऐड करेंगे और इसके साथ ही हम ऐड कर देंगे यहाँ पे रिफाइंड ऑयल। यहाँ पे आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं, हमने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल यूज़ किया है। तो दो चम्मच हम यहाँ पे डाल देंगे ताकि जो हमारी मक्खन है वो जले नहीं और इसका अच्छा टेस्ट बना रहे। तो अब हमने इसमें ऐड कर दिया है दो चम्मच के बराबर मैदा। और इसको अब कंटिन्यूसली आपको चलाना है ताकि इसमें लम्स नहीं पड़े। तो हमें इसको ज़्यादा नहीं भूनना है, रेड नहीं होने देना है, लाल नहीं होने देना है, बस इसका कच्चापन निकल जाए मैदे का। और हमें फिर इसमें ऐड करना है दूध। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारी जो मैदा है वो भुज चुकी है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे दूध। तो दूध हमें यहाँ पे एक साथ नहीं डालना है, हमें थोड़ा-थोड़ा दूध डाल के इसे बिल्कुल कंटिन्यूसली चलाते रहना है ताकि इसमें एक भी लम्स नहीं रहे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इस दो कप के दूध को चार से पाँच बारी डाल डाल के इस तरीके से धीरे-धीरे कंटिन्यूसली हमने इसको चलाया है ताकि इसमें एक भी लम्स ना रहे। तो लास्ट में आप देख सकते हैं जो हमारी सॉस की कंसिस्टेंसी है और इस तरीके की हमें रखनी है। तो हमारी जो ये सॉस है यहाँ पे तैयार हो चुकी है, एक भी लम्स नहीं दिख रहा है इसमें। तो कंटिन्यूसली आप जब इसे चलाते रहेंगे तो आपकी एक भी लम्स नहीं बनेगी। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक। तो नमक हमने सब्जियों में भी डाल रखा है और नमक हमने पास्ता में भी डाल रखा है, तो हमें स्वाद अनुसार डालना है। तो यहाँ पे हमने तीन से चार चम्मच पिज़्ज़ा सॉस डालना है। पिज़्ज़ा सॉस ना हो तो आप शेज़वान सॉस भी डाल सकते हो, दोनों का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पे अब हमने इसमें ऐड कर दी है अपनी वेजिस और अच्छे से इसे मिला देंगे और फिर हम इसमें ऐड कर देंगे पास्ता। तो अब पास्ता को भी अच्छे से यहाँ पे सॉस के साथ मिला देंगे। और यहाँ पे हमें अपने गैस का फ्लेम जो है बिल्कुल कम रखना है, कम फ्लेम पे ही इसको मिलाना है अच्छे से और फिर हमें गैस का फ्लेम बंद कर देना है। तो यहाँ पे अब हमारी जो White Sauce pasta है, tasty tasty creamy white sauce pasta बनके तैयार हो चुकी है। तो यहाँ पे आप गैस फ्लेम बंद कर दीजिए और इसे अब एक प्लेट में सर्व करते हैं। तो इस तरीके से देखिए।
कि हमारी ये जो पास्ता है कितनी Creamy बन के तैयार हुई है। Look at the pasta, wow, perfect, lovely, बहुत यम्मी बन के तैयार होती है। तो बनाइए इस recipe को और अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है तो लाइक कीजिए, मेरे channel को subscribe कीजिए और नीचे बेल आइकन का बटन है तो उसे प्रेस ज़रूर कीजिए ताकि आपको हर recipe की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। और तो ऐसी बेहतरीन वीडियो के साथ मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। तो अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye.